HCS और डेंटल सर्जन भर्ती धांधली मामले में आरोपी अनिल नागर द्वारा पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में जमानत याचिका दायर की गई है और इस मामले में अदालत ने क्या कार्रवाई की है, इसमें मेरे साथ हैं याचिकाकर्ता के एडवोकेट विशाल गर्ग नरवाना। इनसे जानते हैं कि अदालत में आज इस मामले में क्या कार्रवाई हुई। अच्छी
जो ये बेल पिटीशन फाइल की गई फॉर रेगुलर बेल, उसमें आज आर्ग्यूमेंट्स हुए और जो स्टेट पक्ष के जो सरकारी वकील थे उन्होंने टाइम मांगा है इसका डिटेल रिप्लाई फाइल करने के लिए।
गर्ग साहब, याचिकाकर्ता ने अदालत से क्या मांग की है?
उन्होंने अपनी रेगुलर बेल की मांग की है क्योंकि इसमें इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो चुकी है और चलान प्रेजेंट हो चुका है कोर्ट में और काफ़ी गवाहों की लंबी सूची दी गई है, तो अभी जो ट्रायल है उसको कंक्लूड होने में काफ़ी टाइम लगेगा, तो इन दी मीन टाइम उसने अपनी रेगुलर बेल की प्रेयर की है।
गर्ग साहब, ये पूरा मामला क्या आखिर?
नवंबर 2021 में एक मामला सामने आया था जिसमें ये कहा गया था कि जो डेंटल सर्जन जो भर्ती की है हरियाणा सरकार ने और जो HCS ऑफिसर्स का जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है उसमें कुछ गलत तरीके से कैंडिडेट्स को पास किया गया है, तो उसको चल उसके चलते हुए उस एलिगेशन के दौरान कुछ एक अरेस्ट हुई थी, तो उसमें से एक HCS ऑफिसर जो अनिल नागर जी हैं उनको भी अरेस्ट किया गया था, जबकि जो चलान प्रेजेंट हुआ है उसके हिसाब से इनके घर से कोई कैश नहीं बरामद हुआ है और ना ही इनके पास से किसी प्रकार की रिश्वत का पैसा बरामद हुआ है।
गर्ग साहब, इस मामले में टोटल कितने आरोपी बनाए गए हैं?
इसमें टोटल तीन आरोपी हैं। एक तो प्राइवेट आदमी है नवीन के नाम से और एक अश्विनी शर्मा है जिसको स्कैनिंग का काम दिया गया था, आउटसोर्स किया गया था सरकार ने, और तीसरे जो HCS ऑफिसर है अनिल नागर जी वो हैं।
ये थे मेरे साथ पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट विशाल गर्ग नरवाना। इन्होंने बताया कि HCS और डेंटल सर्जन भर्ती धांधली मामले में आरोपी अनिल नागर ने पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में जमानत याचिका दायर की है और इस मामले में आज दोनों पक्षों की तरफ से बहस हुई है और सरकार ने अदालत से समय मांगा है ताकि जवाब दाखिल किया जा सके। अनिल कुमार, TOTAL NEWS, Chandigarh.